दोस्तों पिछले कई दिनों से मैं आप लोगों को अपडेट नहीं दे पा रहा हूँ, चाहे पाई को लेकर हो, किसी एरड्रॉप को लेके हो, या फिर मार्केट को लेके हो, हलाकि इसके पीछे कुछ पॉस्टनल रीजन्स थे, जिसकी वज़े से मैं टाइम नहीं दे पा रह खेर, आज की अपडेट पाई के बारे में है, क्योंकि पिछले निकली नौ तारीक को पाई की तरफ से ये क्लियर किया गया था, कि जिन लोगों को लास्ट वाला या फिर सेकेंड लास्ट वाला KYC ओप्शन क्लियर नहीं हुआ है, उसके लिए किसी थार्ड पार्टी वेब नहीं की, क्योंकि मेरे पास वक्त की कमी थी, हाँ, लेकिन एक से दो दिन में मैं उनसे बात करने की कोशिश करूँगा, आकर उसमें डिलिक क्यों हुआ है, और अगर हुआ भी है, तो अब प्रोसेस कब लॉंच होगी, पर इस बीच मेरे पास पाई के बारे में शेयर करने क आपकी financial growth और क्या, आगे बनने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा कि हमारे टेलिग्राम चनल पर रोज, कई लोग ऐसे links शेयर करते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि आपको airdrop मिलेगा, ये join कर लो, वो join कर लो, ऐसा कर लो, और इसका शिकार भी हो जाते हैं, अभी एक बन्दे ने एक ऐसा ही airdrop हमारे group में join किया, ठीक है, और अब उसका metamask wallet hack हो चुका है, इसलिए मैं आप लोगों से कहूंगा कि कोई कुछ भी कहे, आपको किसी भी link पर जाके click नहीं कर लेना है, आपको सिर्फ उन्ही genuine links पर click करना है, जो आपको हमारे channel की त तो मैं चाहता हूं कि कुछ लोगों को group के moderator बनाया जाए, इसलिए अगर आप मेंसे कुछ लोग channel पर moderator का काम करना चाहते हैं, तो मुझसे telegram पर आके बात कर सकते हैं, इससे ये फायदा होगा कि लोग ऐसे scammers का शिकार बनने से बच जाएंगे, क्योंकि हर दूसरे दिन airdrop देने, moditors इस बात का ख्याल रखेंगे और time to time group में ऐसे links को delete करते रहेंगे, और group में सभी की help करते रहेंगे, खैर ये दो बात हुई team group की, अब बात कर लेते हैं Pi network के बारे में, मुझे सुनने में आया कि Pi की launching अगले महीने करती जाएगी, और इसके लिए Pi की KYC की सारी process इसी महीने खत्म कर ली जाएगी, इसलिए अगर आप भी wait कर रहे हैं, तो फिर इस बीच हर नई update पर नजर बनाए रखेगा, ताकि KYC का का काम पूरा हो सके, मैंने देखा पूरा internet सब कुछ बता रहा है, अलग-अलग बातों पर वीडियो डाली हुई है, लेकिन direct कोई जबाब पोचूंगा, ताकि आप लोगों को सही सही update कर सको, इस बीच आप सिर्फ अपनी Facebook और Pi को update करके रखेगा, Pi Network और Pi ब्राउजर में अगर कोई update नहीं है, तो उसको पूरा कर लीजेगा, ठीक इसी तरह एक जुन को Omega Coin की भी launching होने वाली है, जिसको लेके crypto market काफी गर मैं हुआ है, इसलिए अगर आप भी Omega Network को mine कर रहे हैं, तो अपने profile को पूरा रखेगा, application में wallet बना लीजेगा, जैसा कि मैंने आपको एक पिछली वीडियो में already बता दिया था, इसके बाद आपको कुछ task बूरे करने हैं, जिसके बारे में कल के वीडियो में step by step मैं आपको बताऊंगा, इसके बाद अब बात करें battle street की, तो कुछ लोग मुझे thank you बोल रहे थे, क्योंकि उनके tokens investment के बाद withdraw होना शुरू हो चुके हैं, मैं आप लोग उसे कहूंगा कि भारे ही, आपकी tokens withdraw होना शुरू हो गए हैं, लेकिन आप लोग minimum investment ही करना, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, आपको इसके अलावा कोई भी बड़ा investment इसमें नहीं करना है, हलाकि मेरी एक बड़ी investment इसमें पहले ही लगी हुई है, जिसका return मुझे proper मिल रहा है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप लोग इसमें कोई भी बड़ा investment करें, ठीक है, आप सिर्फ अपने free मे मिले tokens को withdraw करने के लिए जो minimum investment हो सकता है, उसको कर सकते हैं, इसके लावा battle street में कोई भी update नहीं है, लेकिन एक नई mining app ज़रूर मेरी नजर में आई है, जिसमें जो token mine हो रहा है, वो already launch हो चुका है, इसलिए मैं उस application को आप लोगों तक बहुत जल पहुंचाऊंगा, इसी बी पहाओ या शिकायत है, तो आप मुझे टेलीग्राम या फिर इंस्ट्राग्राम पर बता सकते हैं, मैं मुलूंगा आप से अगली update के साथ तब तक के लिए जोड़े रही है हमारे साथ और जारी रखी अपनी financial growth